Hello everyone, good morning to all of you, welcome to logicpathshala. So आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे 30 September के important current affairs के क्वेश्चन। सो ओवरऑल वीडियो आपके एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और देखिए September मंथ आपका कंप्लीट हो गया तो आपको Monthly current affairs की जो वीडियो है वो मिलना स्टार्ट हो जाएंगी, तो आप लोग वो वीडियोस भी ज़रूर देखें। इससे आप अपना मंथली भी रिवीजन कर सकते हो। और अगर आपने पहले कहीं आपके current affairs छूट गए हैं बीच में तो वो वहाँ भी आपको सारे के सारे current affairs मिल जाएंगे। तो चलिए फिर let's get start the video. And सबसे पहली बात मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगी। देखो आपकी पॉलिटी क्लास शुरू हो गई है, तो पॉलिटी भी आपको यहाँ पे कंप्लीट मिलेगी। हिस्ट्री को भी ब्रेक दिया है आपका, जो मॉडर्न हिस्ट्री है वो कराया है। इसके बाद जो मेडिवल और एंशिएंट हिस्ट्री है वो भी करवाएंगे। देखिए don't worry, सारी चीज़ें प्रोवाइड करेंगे। सो पॉलिटी एंड ज्योग्राफी की वीडियोस आपको यहाँ पे मिला करेगी। मैं आपको एक दो दिन में पूरा शेड्यूल बता दूंगी कि कब आपको पॉलिटी मिलेगी, कब आपको ज्योग्राफी की वीडियो मिलेगी, ताकि आप लोगों को भी यहाँ पर टाइम टू टाइम सारी चीज़ें मिलती रहें। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं हम बहुत ही अच्छे से मोटिवेशन कोट के साथ। आज देखिए क्या है, जीवन में हमेशा इंतज़ार ही नहीं करना चाहिए, क्योंकि सही वक्त कभी आता नहीं है, उसे लाना पड़ता है। कभी आप ये सोचिए कि चलो वेट करता हूँ और वेट ही करते रह जाते हैं, क्योंकि हम जब वेट करते हैं ना किसी चीज़ का कि चलो आ, कल से अच्छी चीज़ हो जाएगी, परसों से अच्छा हो जाएगा हमारे साथ, तो हम और इंतज़ार कर दें। देखो इंतज़ार करने से तो कभी कुछ अच्छा नहीं होगा ना, आपको उसके लिए मेहनत करनी होगी। जब आप मेहनत करोगे, उस चीज़ में कंसिस्टेंट रहोगे, तो ऑलवेज़ जो है वो आपका अच्छा वक्त रहेगा ही रहेगा। तो इसी के साथ आज की क्लास की शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए क्या है, भारत ने किस देश के साथ वाइड शिपिंग इंफॉर्मेशन और जो मैरीटाइम सिक्योरिटी कोऑपरेशन है इसकी इसको बढ़ाने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। तो हाल ही में जो भारत ने हस्ताक्षर करी हैं वो ओमान के साथ किए हैं। तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। देखो ये जो एग्रीमेंट साइन किया गया है ये भारत की तरफ से इसमें कौन किसके द्वारा किया गया, chief of navy staff admiral Karambir Singh, और ओमान की तरफ से कौन थे, एडमिरल सैफ बिन नसीर बिन मोहसेन अल रहबी। हाँ काफ़ी लंबा सा नाम है बट कोई बात नहीं, छोटा मोटा ध्यान रख लो आप लोग हिंट के तौर पे। ये समझौता कहाँ पे हुआ है, तो देखो ये भी आपको लिखा हुआ है मस्कट में हुआ है समझौता, ठीक है। कौन कौन सी दो कंट्रीज थी, भारत और ओमान के बीच में हुआ है। इससे क्या होगा, देखो इन समझौता जो समझौता हुआ है इससे दोनों नेवी जो है वो आपस में भाई सहयोग को बढ़ाएंगी एक दूसरे के साथ। ऑल्सो जो मर्चेंट शिपिंग ट्रैफिक है इसमें डेटा को एक्सचेंज करने की अनुमति भी देगी एक दूसरे को। तो ओमान की कैपिटल मस्कट, जहाँ पे ये पूरा का पूरा जो एग्रीमेंट है वो हुआ है, और ओमान की कैपिटल क्या, सॉरी करेंसी क्या है, Omani riyal. So question first will be clear. Move करते हैं क्वेश्चन सेकंड पे। अगला है फ्यूमियो या Fumio Kishida to become which country's next prime minister. भाई अभी कौन सी कंट्री के अगले प्राइम मिनिस्टर बनेंगे, तो ये बनेंगे भाई जापान के। इससे पहले आपको ध्यान हो योशिहिदे सुगा थे, सो, अब जो नए प्राइम मिनिस्टर हैं वो कौन है? फुमियो किशिदा, ठीक है, योशिहिदे। और ये थोड़ा सा आप लोग वैसे तो नाम नाम सेम लगेगा, फिर भी मैं आपको ट्रिक बता देती हूँ इसको हम कैसे याद करेंगे। तो देखो इससे हम ऐसे याद कर सकते हैं कि हम किसी से, हम जैसे बहन भाई हैं आपस में, तो हम बोल रहे हैं कि जा पापा को किसी दे, लाइक ऐसा हम ट्रिक की तरह इसको बना रहे हैं। तो किसी से किशिदा हो गया, जा पापा को, जा पा सो जापान यहाँ पे हमारा हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है। जापान की कैपिटल टोक्यो है और करेंसी है जापानीज़ येन। यहाँ पे आप देख सकते हो ये पूरा का पूरा जो है वो जापान का मैप है और यहाँ पे आप देख सकते हो कि जापान की कैपिटल क्या है, टोक्यो यहाँ पे आपको मिलेगा, ठीक है। तो इधर देखो पैसिफिक ओशियन है, यहाँ पे आपको सी ऑफ जापान यानी ईस्ट सी मिलेगा। तो इस तरीके से आप लोग मैप के थ्रू चीज़ों को याद करने की कोशिश करें, खासकर तो आपको जो मेन मेन कंट्रीज़ हैं उनके मैप आसपास कौन-कौन से सी हैं वो आपको पता होना चाहिए। अदर कुछ अपॉइंटमेंट देखते हैं जो हाल फिलहाल में हुए हैं प्राइम मिनिस्टर्स के। तो पेरू में बने हैं गुइदो बेलिदो, अर्मीनिया के प्राइम मिनिस्टर बने हैं निकोल पशिनियान, मलेशिया में बने हैं इस्माइल साबरी याकूब, स्वीडन के प्राइम मिनिस्टर बने हैं स्टीफन लोफबेन, वियतनाम के प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट हुए हैं फाम मिन चिन और इसराइल के थर्टीन प्राइम मिनिस्टर बने हैं नेफ्तली बेनेट। तो इस तरीके से वैसे मैं आपको एक वीडियो प्रोवाइड कर चुकी हूँ प्राइम मिनिस्टर एंड प्रेसिडेंट की, होप सो आप लोगों ने ज़रूर देखी होगी वो वीडियो। चलिए इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, which country has elected the world first women's majority parliament. तो ये विश्व की पहली महिला बहुमत वाली संसद होगी जिसमें महिलाएँ ज़्यादा होंगी, ठीक है। और ये कौन सा देश ने चुनी है? तो answer is the Iceland. Iceland is the correct answer. तो आइसलैंड में देखो 63 टोटल सीट्स थी पार्लियामेंट में, जिसमें से 33 सीटों पर विजय यानी आप कह लो कि जीती हैं किसने, वुमेंस के द्वारा ये जीती गई हैं। और तो आपको पता है कि 33 यानी हाफ से ज़्यादा जीती है, 52% लगभग, इसलिए यहाँ पे बोला गया है इसको पहली women's majority parliament. Iceland was the first country, देखो पहली कंट्री थी to elect a women as a president in 1980। 1980 के दशक में भाई उस टाइम पे आइसलैंड ही पहली कंट्री थी जिसने एक महिला को एज अ प्रेसिडेंट यहाँ पर इलेक्ट किया था। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा Iceland is the correct answer. Iceland की कैपिटल है रेक्जाविक और आइसलैंड क्रोना यहाँ पे करेंसी है। प्रेसिडेंट का नाम क्या है, गुडनी जोहानसन। यहाँ आप देख सकते हो ये है आइसलैंड की लोकेशन। इधर आपको नॉर्वेजियन सी है, इधर इसके नीचे कौन सा सी है, अटलांटिक सी ओशियन है, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। रिसेंटली देखो हाल ही में कौन सा देश बन गया है last country in the western Europe, मतलब वेस्टर्न यूरोप के जो बचे हुए देश थे उसमें से सबसे लास्ट कंट्री बन गया है कौन सा देश जिसने अलाउ किया है same sex couples to marry, यानी जैसे बॉय बॉय के साथ कर लेता है, गर्ल गर्ल के साथ मैरी कर लेते हैं, सेम सेक्स कपल जो है वो मैरिज कर लेते हैं, इसको अनुमति दे दी है। और ऐसा करने वाला जो लास्ट कंट्री बना है यूरोप का वो है स्विट्ज़रलैंड, ठीक है।
अब देखो यहाँ पे क्या हुआ था, स्विट्ज़रलैंड में रेफरेंडम कराया गया था, मतलब एक तरीके से वोट करवाया गया था जनता के द्वारा, बिकॉज वहाँ पे इतनी पॉपुलेशन नहीं है देखो, तो जितना भी कोई भी अगर फैसला लेना होता है तो उसके लिए वोटिंग करा ली जाती है, जिसपे जनता को जो लगता है कि उनके लिए ये सही है वो सही है, वो अपने अकॉर्डिंग उसमें वोट करती हैं। तो लगभग 64% वोटर्स ने यहाँ पर फेवर में वोट किया था और फाइनली इसको जो है वो अलाउ करा है कहाँ पे, स्विट्ज़रलैंड में। तो स्विट्ज़रलैंड वर्ल्ड की थर्टीथ कंट्री बनी है जिसने सेम सेक्स मैरिज को अडॉप्ट किया है and one of the last remaining western European nation nation जिसने ऐसा काम किया है। नीदरलैंड ने सबसे पहले किया था, was the first in 2001। ठीक है, तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, स्विट्ज़रलैंड ध्यान रखिएगा। अब देखो यहाँ पे हम बात करते हैं तो आपको दिखेगा यहाँ पे स्विट्ज़रलैंड, ये आपको मिल रहा है यूरोप का मैप। ठीक है, देखो यूरोप और एशिया ना एक तरह एक तरीके से आप कह लो कि पूरा एक ही आइलैंड सा है, बट इसको एक इमेजिनरी लाइन से डिवाइड किया हुआ है कि इधर यूरोप कॉन्टिनेंट है, इधर एशिया कॉन्टिनेंट है। वैसे ही यूरेशिया बोला जाता है संयुक्त रूप से। ठीक है, तो यूरोप कॉन्टिनेंट में देखो हमारे पास अगर हम डायरेक्शन की बात करें तो ये ईस्ट वाला पार्ट है, ये वेस्ट वाला पार्ट है, नॉर्थ हो गया, ये आपका साउथ हो गया। तो इधर वेस्टर्न, जो वेस्टर्न यूरोप वाला हिस्सा है ये पूरा, इसमें लास्ट रिमेनिंग कंट्री कौन सी थी, स्विट्ज़रलैंड, जिसने सेम सेक्स कपल्स की मैरिज को अलाउ किया। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, which country has been elected as the external auditor to the International Atomic Energy Agency. तो भाई हाल ही में कौन से देश को आई ए ई ए के बाहरी लेखा परीक्षक के रूप में चुना गया है? तो ये चुना गया है किसको, इंडिया को। तो इंडिया यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है। तो देखो अगर हम आई ए ई की बात करें तो ये एक प्रेस्टिजियस इंस्टीट्यूट है जो प्रमोट करता है कि न्यूक्लियर एनर्जी का हम ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करें for a period of six year, जहाँ पे 2022 से लेकर 2027 तक। ठीक है, आफ्टर बीटिंग इसने जर्मनी और यूनाइटेड किंगडम को बीट किया और उसके बाद ये एक ऐसी इंस्टीट्यूशन है जो प्रमोट कर रहा है न्यूक्लियर एनर्जी को। तो इंडिया के जो कैग हैं, कैग कैग की फुल फॉर्म क्या है, controller and auditor general G C Murmu, उनको सिलेक्ट किया गया था एक्सटर्नल ऑडिटर किसका, इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी का। ठीक है, तो कंट्री से भी ध्यान रखिएगा और इस तरीके से भी आप ध्यान रखो। इसके बाद है कौन से मिनिस्टर हैं जिन्होंने सेवेंथ एडिशन यहाँ पर लॉन्च किया है, किसका, स्वच्छ सर्वेक्षण 2022। तो ये भी ध्यान रखो कि ये इसका कौन सा एडिशन हुआ है, सेवेंथ एडिशन लॉन्च किया गया है। किसने किया है, हरदीप सिंह पुरी ने किया है। अच्छा, इनके पास कौन सी मिनिस्ट्री है, तो इनके पास है housing and urban affair ministry. तो ये मंत्रालय इनके पास से ध्यान रखिएगा। अब ये जो स्वच्छ सर्वेक्षण देखो एक कैंपेन जो भी है ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट अर्बन क्लीननेस सर्वे है जो कि स्वच्छ भारत मिशन अर्बन के द्वारा कंडक्ट कराया जाता है। इस प्रोग्राम को डिज़ाइन किया है with people first as its driving philosophy, है ना, कि लोगों की देखो खुद भी तो कोई जिम्मेदारी होती है ना, आप खुद में पहले हो, ठीक है, बाद में आप कहीं बाहर का देख सकते हो, बट अगर आप खुद ही चीज़ों को एक तरीके से साफ़ नहीं रखोगे तो फिर कभी भी कोई चीज़ क्लीन नहीं हो सकती है। इसलिए पीपल फर्स्ट यहाँ पर इस चीज़ को बोला गया है। ओके, स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 को लॉन्च किया है इस ऑब्जेक्टिव के साथ कि जो सिटी मतलब सिटीज़ का इनिशिएटिव लेके यहाँ पे शुरू किया गया है और जो फ्रंट लाइन सैनिटेशन वर्कर्स हैं उनके कल्याण के उद्देश्य से इसको शुरू किया गया। सेवेंथ एडिशन जो है इस सर्वे का वो प्रायोरिटी देता है एक तरीके से, प्रायोरिटी का मतलब है प्राथमिकता देता है किसको, वॉइस ऑफ सीनियर सिटीजन्स को और यंग एडल्ट्स को, है ना, कि जो वृद्ध लोग होते हैं उनके जो आप कहोगे अनुभव है वो बहुत बड़े होते हैं एंड जो यंग एडल्ट्स होते हैं उनका माइंड एकदम फ्रेश होता है, तो नए नए आइडियाज़ यहाँ से लिए जा सकते हैं, तो इनको एक तरीके से प्रायोरिटी यहाँ पर दी जाएगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, vice president M Venkaiah Naidu has presented the C S I R awards to two student of which class. तो अभी हाल ही में इन्होंने अवार्ड दिए हैं। देखो ये अवार्ड वाइस प्रेसिडेंट के द्वारा दिए जाते हैं। दो यहाँ पर बच्चों को ये अवार्ड दिए गए हैं, बताना है कि दोनों कौन सी क्लास से हैं, तो ये हैं दोनों टेंथ क्लास से। अब आप लोगों से इन दोनों स्टूडेंट का नाम भी पूछ सकते हैं और ये भी पूछ सकते हैं कि कहाँ से बिलोंग करते हैं, ठीक है। तो ये हैं जो स्टूडेंट्स हैं वो उडुपी डिस्ट्रिक्ट पड़ता है, वहाँ से बिलोंग करते हैं। इनका नेम है अनुषा एंड रक्षिता नायक। और कौन से स्कूल से हैं ये, चरा Charamakki Narayana Shetty memorial government high school जो कि अर्दी विलेज में है। ओके, अब इनको ये क्यों दिया गया है? देखो ये जो अवार्ड इन्हें दिया गया, इन्होंने एक प्रोजेक्ट बनाया था, इस प्रोजेक्ट का नेम था गैस सेविंग किट, और इस प्रोजेक्ट को इन्होंने बहुत ही बेहतरीन ढंग से बनाया था और इसी के लिए इनको ये सम्मान दिया गया है। और इस पर उनको कैश प्राइस भी दिया गया है, कितना, ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ का। क्लियर हो गया क्वेश्चन। अब आप लोगों से क्वेश्चन में इन दो स्टूडेंट का नाम भी पूछ सकते हैं, तो नाम भी ध्यान रखो, अनुष्का और रक्षिता। इसके बाद है government of India has started work to develop Parshuram Kund कौन से स्टेट में? तो भाई परशुराम कुंड विकसित करने का काम कौन से राज्य में शुरू किया है? तो आंसर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश में इसको शुरू किया गया है। तो अरुणाचल प्रदेश में लोहित रिवर बहती है, वहीं पे ही ब्रह्मपुत्र प्लेटू भी है और वहाँ पे ये परशुराम कुंड का निर्माण शुरू करा गया है। इस प्रोजेक्ट के लिए कितने रुपए सेंक्शन किए गए हैं? Thirty seven point eight eight crore rupees under the pilgrimage rejuvenation and spiritual heritage augmentation drive के माध्यम से, ठीक है। तो आप लोगों को ये अमाउंट याद करने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग तो सिर्फ ध्यान रखो कि कहाँ से आ, कौन सी जगह है, अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश में सीएम कौन है? पेमा खांडू। अरुणाचल प्रदेश के गवर्नर कौन है?
बी डी मिश्रा। यहाँ पे आप अरुणाचल प्रदेश की लोकेशन देख सकते हो। सबसे भारत का सबसे पूर्वी यानी ईस्टर्न पार्ट है और इसकी सी इस, ये इसकी सीमा भूटान से लगती है, इधर इसकी सीमा चाइना से लगती है। असम स्टेट इसके साथ सीमा बनाता है, नागालैंड इसके साथ सीमा बनाता है, ठीक है। दो स्टेट के साथ ही अपना बॉर्डर शेयर करता है। अगला है which states Judima rice wines get GI tag. तो भाई हाल ही में देखो अभी इनको जीआई टैग दिया गया है, तो ये कहाँ से बिलोंग करती हैं, तो ये ये आपको मिलेगी असम राज्य में, ठीक है। और ध्यान रखना, इसके पहले कल मैंने आपको लोगों को सोजत मेहंदी के बारे में बताया था, वो आपका कहाँ से है, राजस्थान से है। नागालैंड से मैंने आपको क्या बताया था, स्वीट कुकुम्बर जो हैं उनको जीआई टैग दिया गया है। तो इस तरीके से आप रिलेट करके चीज़ों को पढ़ाई ज़रूर किया करें। जीआई टैग देखो मूल रूप से जो वहाँ के प्रोडक्ट है ना, एसोसिएट करेंगे वहाँ के ज्योग्राफिकल ओरिजिन से, उनको जीआई टैग दिया जाता है। अगर हम जुडीमा राइस वाइन की बात करते हैं तो ये एक लोकल फर्मेंटेड ड्रिंक है जो बनती है चावल से, और इसे असम का जो डिमासा कम्युनिटी है वो इसे बनाता है। तो ये चीज़ें आप लोगों को एग्जैक्ट ध्यान रखनी है। असम में देखो एक क्वेश्चन ये बनता है कि असम की सीमा किसके साथ लगती है, ऐसे भी बनेगा। देखो असम स्टेट ये है पूरा, तो इधर इसकी सीमा किसके साथ लगी है, वेस्ट बंगाल के साथ, ठीक है। यहाँ पे इसकी सीमा जो लगी है वो नागालैंड से लगी है, और इधर इसकी सीमा किससे लगी है, मेघालय से लगी है। आ, असम की जो, सॉरी असम की यहाँ पे नहीं लगी है, ठीक है। ओके, ये असम की पूरी बाउंड्री मैं पहले बना देती हूँ ताकि कंफ्यूजन बिल्कुल भी ना हो, इस तरीके से, ठीक है। तो अरुणाचल प्रदेश के साथ भी लगता है, नागालैंड के साथ, मणिपुर के साथ भी, मिजोरम के साथ, त्रिपुरा, मेघालय और वेस्ट बंगाल। असम में देखो काजीरंगा नेशनल पार्क है, नामेरी, मानस, डिब्रू सैखोवा, ओरंग, रायमोना और डेहंग पटकाई, ये अभी रिसेंटली में ही ऐड हुए हैं दो। तो आप लोग ओवरऑल असम के सारे नेशनल पार्क ध्यान रखें। तो ये थे हमारी जो कंप्लीट हमने डिटेल वाइज वीडियो करनी थी। अब हम फटाफट से शॉर्ट क्वेश्चंस, शॉर्ट न्यूज़ कर लेते हैं। पहला देखो क्या है, Aveek Sarkar re elected as a Press Trust of India chairman. तो ये Press Trust of India chairman बन गए हैं, दोबारा से ये री इलेक्ट हुए हैं। अच्छा, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो पीटीआई का हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में, और 27 अगस्त 1947 को इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। तो I think समझ लिया। अब ऐसे याद कर सकते हो कि सरकार क्या करती है, जनता को, मतलब सरकार का जो विश्वास है वो जनता, या जनता का विश्वास जो है वो सरकार पर होता है, है ना, और सरकार को इसको बना के रखना चाहिए। तो सरकार और ट्रस्ट को आपस में आप रिलेट कर सकते हो। इसके बाद क्या है अगला देखो, केविन केयर सीएमडी हैं सी के रंगनाथन, इनको नया ए I am ए का प्रेसिडेंट अपॉइंट किया गया है। तो यहाँ पे ए I am ए का मतलब होता है ऑल इंडिया मैनेजमेंट एसोसिएशन। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है कि कौन बने हैं इसके, सी के रंगनाथन।
इसके बाद देखो हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो अगले में बोला गया है देखो World Heart Day observe on twenty ninth of September, यानी विश्व हृदय दिवस मनाते हैं उनतीस सितंबर को। इस बार की जो थीम थी इसकी वो थी यूज़ हार्ट टू कनेक्ट। इसकी फेडरेशन भी है जो 2000 में स्थापना हुई थी। इसकी फेडरेशन वर्ल्ड हेल्थ फेडरेशन का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? जेनेवा में। और इसके चेयरमैन कौन है? राजीव गुप्ता। तो ये आपको सारी इन्फॉर्मेशन ध्यान रखनी है। इसके बाद है RBI imposes two crore penalty on the RBL bank for deficiencies in regulatory compliance. तो देखो आरबीआई ने अभी हाल ही में किस bank पर पेनल्टी लगाई है, तो या ऐसे बोल सकते हैं कि दो करोड़ की किस bank पे पेनल्टी लगाई है, तो आरबीएल रत्नाकर bank पे लगाई है। किसने लगाई है? आरबीआई ने लगाई है। तो इस तरीके से दो तरीके से यहाँ से सिर्फ क्वेश्चन बनेगा। आरबीएल bank 1943 में इसकी स्थापना हुई, हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। और इसके एमडी और सीईओ कौन है? विश्ववीर आहूजा। ओके, और यहाँ पे आरबीआई ऑल्सो फाइन द देखो Jammu Kashmir state cooperative bank Srinagar विदन, मतलब आरबीआई के द्वारा एक और bank पे फाइन लगाया गया है, बट मोस्ट इंपॉर्टेंट कौन सा bank हो गया? रत्नाकर bank लिमिटेड हो गया। इसके बाद है यूएस ने बीट कर दिया, यानी यूएस ने हराया है किसको? यूरोप को। किसमें? राइडर कप गोल्फ टूर्नामेंट हुआ था। ये पहली बार हुआ है सिंस 1979 और 1989 83 के बाद जब यूएसए ने कमबैक किया है और यहाँ पर राइडर कप को जीता है। ठीक है, इससे पहले after winning in 2016 as Hazeltine. तो ये आपको ध्यान रखो कि भाई यूएस इस बार जीता है, डायरेक्टली क्वेश्चन ये बनेगा कि राइडर कप गोल्फ टूर्नामेंट कौन सी टीम ने जीती है, तो यूएसए ने जीती है और किसको बीट किया है? यूरोप को किया है। इसके बाद है रोहित शर्मा बन गए हैं पहले cricketer to score 1000 run against one team in IPL. तो भैया इन्होंने एक ही टीम से आईपीएल को खेला है और उसमें हज़ार रन इन्होंने कंप्लीट कर दिए हैं। तो इनका नाम पूछेंगे तो रोहित शर्मा बताएगा। During the Mumbai Indians contest against किसके हो रहा था? कोलकाता नाइट राइडर्स के अगेंस्ट हो रहा था। कहाँ पे? अबू धाबी के स्टेडियम में। तो ध्यान रखिएगा कि कौन से यहाँ पर प्लेयर की बात हो रही है। इसके बाद है आईसीसी ने लॉन्च कर दिया है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का एंथम। ये जो सॉन्ग है इसको कंपोज और इसको डायरेक्ट किसने किया है? अमित त्रिवेदी ने किया है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, ऐसे पूछेंगे कि किसने अभी हाल ही में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का जो एंथम है वो लॉन्च किया है, तो आईसीसी। ठीक है, तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है क्वेश्चन को। तो ये टूर्नामेंट देखो सत्रह अक्टूबर इन ओमान में शुरू हो जाएगा। उसका जो फाइनल मैच होगा वो चौदह नवंबर को रहेगा।
अब फटाफट से हम जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चंस कर लेते हैं जो हम आ, कल कर रहे थे स्पोर्ट्स और ट्रॉफी से रिलेटेड, आज भी वही कंटिन्यू करेंगे। तो देखिए आज के क्वेश्चन क्या है, पहली बार 1930 में पहली बार कॉमनवेल्थ गेम्स खेले गए थे, लेकिन पूछा गया है कि कहाँ पर खेले गए थे, तो ये खेले गए थे कहाँ पर, option A is the correct answer, Canada में खेले गए थे। इसके बाद है जो टर्म है बटरफ्लाई स्ट्रोक, ये कौन से स्पोर्ट्स से रेफर करता है या फिर संबंधित है। तो बटरफ्लाई स्ट्रोक जो शब्द यूज़ किया जाता है ये स्विमिंग में यूज़ किया जाता है। तो आप लोग ध्यान रखो, इस तरीके से क्वेश्चन बनते हैं डेफिनेटली exams में। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। Thomas Cup is related to, जो थॉमस कप है बताना है कि इसका संबंध किससे है, तो option number D is the correct answer, badminton से रिलेट करता है कौन सा, थॉमस कप। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, Ryder Cup is related with which sports. तो राइडर कप अभी हमने बात करा था कि यूएसए ने जीता है, और ये कौन सा टूर्नामेंट होता है, ये गोल्फ का टूर्नामेंट होता है। सो डायरेक्टली यहाँ पर आंसर आपको पता चल गया होगा। इसके बाद the number of players in each side in water polo is, तो यहाँ पे आपको ये भी ध्यान रखना है कि जो वाटर पोलो होता है उसके एक साइड में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है, तो यहाँ पर आंसर हो कितना हो जाएगा, सात। ठीक है, option B is the correct answer. इसके बाद है भाई बताना है कि इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर लोकेटेड है। ठीक है, तो इसका जो हेडक्वार्टर आपको मिलेगा वो कहाँ मिलेगा, तो करेक्ट आंसर है स्विट्ज़रलैंड। ठीक है, किसका, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का जो हेडक्वार्टर है। इसके बाद है which one of the following grand slam title जिसको जाना जाता है रोलैंड गैरोस के नाम से भी, मतलब उसका एक तरीके से दूसरा नाम हो गया ये। और ये कौन सा टूर्नामेंट है, तो आपको याद आ गया होगा कि ये फ्रेंच टूर्नामेंट है और इस फ्रेंच टूर्नामेंट का ही सेकंड नाम है रोनाल्ड गैरोस। ग्रैंड स्लेम में देखो टोटल आपके पास कितने होते हैं, चार यहाँ पर टूर्नामेंट ग्रैंड स्लेम के अंतर्गत कराए जाते हैं। तो चलिए हमारे सारे क्वेश्चंस फिनिश हो गए। Now the time to revise. जल्दी से क्विज का टाइम शुरू हो गया है, रिवीजन भी मार लेते हैं। तो देख लेते हैं सबसे पहले क्वेश्चन में हमारे पास क्या है, कौन सी कंट्री ने डिक्लेयर किया है कि क्रिप्टो करेंसी सैंक्शंस जो है उसको इलीगल बता दिया भाई उन्होंने। तो देखिए कौन सी कंट्री थी, तो आपको याद होगा कि चाइना थी। ठीक है, डॉक्टर भारती प्रवीण ने अभी इंडिया की तरफ से लीड किया है fourth Indo US health dialogue में। ये कहाँ पे हुई थी, तो ये न्यू दिल्ली में हुई थी। अगला है डीआरडीओ ने यहाँ पर आकाश मिसाइल का, मतलब डीआरडीओ के द्वारा जो आकाश मिसाइल का परीक्षण किया गया है वो नया वर्जन है, उस नए वर्जन का नाम क्या है, तो उस नए वर्जन का नाम है आकाश प्राइम। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है। इसके बाद है आई सी आर ए ने जो जी डी पी ग्रोथ को रिवाइज़ किया कितना बताया है अब 9%। कौन सा स्टेशन बन गया है जो कि पूरी तरीके से सोलर पावर्ड होगा? तो स्टेशन का नाम क्या है? Chennai central railway station. Largest planetarium जो है वो ये कहाँ पे इनॉग्रेट किया गया? उत्तराखंड में। सोजत मेहंदी का संबंध किससे है? वही राजस्थान से है। Government at door step initiative कौन से स्टेट ने शुरू किया है? तो ये किसके द्वारा शुरू किया गया है? तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? गोवा। इसके बाद है द न्यू बुक जिसका sorry thirty fourth title director general of the national cadet corps, ये कौन बने हैं? गुरबीर पाल सिंह। अगला है बुक का नेम है दी बैटल ऑफ रेजांग ला। ये बुक किसने लिखी है? तो कुलप्रीत यादव के द्वारा ये जो बुक है वो लिखी गई है। तो ये थे क्वेश्चंस हमारे। कल आप लोगों से क्वेश्चन पूछा था कि एक जंगल नामा बुक थी किसने रिलीज़ करी? अमिताभ घोष ने। और the long game how the Chinese negotiate with India ये बुक लिखी है विजय गोखले जी ने। तो बहुत अच्छे कमेंट है आपके यूनिस शेख, नेहा जायसवाल एंड श्रेया कुमारी। ऐसे ही आप लोग ज़रूर आंसर करें और ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में। आज के क्वेश्चन देखिए क्या है, नए डायरेक्टर जनरल कौन बन गए हैं बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के, और what is the total strength of जज appointed at the Supreme Court of the India. ध्यान से पड़ेगा क्वेश्चन, भारत के सर्वोच्च न्यायालय में नियुक्त सिर्फ न्यायाधीशों की कुल संख्या पूछी है। तो चलिए आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में इसको ज़रूर बताइएगा। मिलेंगे आप लोगों से अगली वीडियो में फिर से कुछ नए कॉन्सेप्ट लेके। आप लोग पढ़ते रहें, मुस्कुराते रहें, हार्ड वर्क करते रहें and success will come quickly. तो चलिए thank you so much for watching this video.